हेलो दोस्तों, मैं हूं रजत, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का इस न्यू वीडियो में। दोस्तों, सीरियल गुम है किसी के प्यार में। फिलहाल सीरियल से आप कितना एंटरटेन हो रहे हैं ये कहना तो मुश्किल है, लेकिन इरिटेशन लेवल आपका कहां तक पहुंच चुका है ये मैं अच्छी तरीके से जानता हूं, क्योंकि आप भी वही फील कर रहे हैं जो मैं कर रहा हूं स्टोरी लाइन को सुनकर, देखकर, और हम सभी यही बोल रहे हैं कि क्यों भाई, क्यों करना था ये सब। अब कहानी कॉपी करी, चलो ठीक है, माफ है, पहले वाली भी कहानी कौन सी आप लोगों की ही थी, नई कहानी वो भी कॉपी ही थी, लेकिन कॉपी करने के साथ कैरेक्टर तो कम से कम बढ़िया थे। यहां पर ना तो अब कैरेक्टर अच्छे लग रहे हैं, ना ही स्टोरी लाइन का में दमकम है, क्योंकि स्टोरी उठाई भी तो एकदम नई नवेली स्टोरी लाइन जो कुछ समय पहले सेम प्लेटफॉर्म पर हमने देखी है। अब यहां पर ईशा मैम का किरदार सभी का फेवरेट किसी जमाने में हुआ करता था, इसलिए क्योंकि वो मिच्योर, समझदार और दमदार था, और तीनों चीजें अब कहानी से जो है ईशा मैम के कैरेक्टर से गायब हो चुकी है। सीरियल के मेकर्स ने साबित कर दिया है कि जिसे भी वो लीड बनाते हैं, पॉजिटिव बनाते हैं, उसकी बुद्धि घास चढ़ने चल जाती है, और वैसा ही ईशा मैम के साथ सीरियल के मेकर्स ने फिलहाल किया है। यहां पर ईशा मैम बिल्कुल किसी एंगल से प्रोफेसर पढ़ी लिखी नहीं लग रही है, यहां पर पूरी तरीके से बस वो एक सदमे का शिकार लग रही हैं जो कि उन्हें अपने बेटे के जाने का लगा है। अब यहां पर आने वाले एपिसोड में स्टोरी लाइन को कवर अप करने के लिए एक नए शख्स की एंट्री होने वाली है, जो कि यहां पर ईशा मैम की मेंटल हेल्थ को जो है एक बार फिर से ट्रैक पर लाते हुए नजर आएगा। फिलहाल दोस्तों सीरियल के अंदर रजत और सवी के बीच में जो हीटेड आर्ग्यूमेंट हुए हैं, आने वाले एपिसोड में वो हाथापाई तक पहुंच जाएंगे और सवी का एक करारा कड़क तमाचा जो है वो रजत के चेहरे पर पड़ने वाला है। अब रजत वैसे तो इन सारी चीजों से बहुत आगे बढ़ चुका है, प्यार मोहब्बत और शादी वादी, लेकिन इसके बावजूद जब थप्पड़ पड़ने वाला है तो उस थप्पड़ की गूंज जो है उसके कान में काफी लंबे टाइम तक रहने वाली है। अब इसके बारे में जानते हैं और उसके बाद बताता हूं आपको नई एंट्री कौन सी हो रही है, क्योंकि आने वाले एपिसोड में टर्निंग पॉइंट बहुत बड़ा है। अब यहां पर देखो, ईशा मैम जो है पूरी तरीके से तैयार है कि कुछ भी करूं, कैसे भी करूं, बस सभी की शादी करनी है, क्योंकि सभी की लाइफ में उसको मूव ऑन करना बहुत ज्यादा जरूरी है। और दूसरी ओर जो मेरा बेटा है ईशु, उसकी आखिरी इच्छा भी यही थी कि सभी का जो है घर बच जाए और उसके लिए बहुत अच्छा लड़का मिल जाए। अब ईशा मैम इस टारगेट में लग चुकी है, तो दूसरी ओर सभी जो है वो सही से मूव ऑन ही नहीं कर पा रही है। अब रजत ने यहां पर भले ही रूडली बात की हो, चाहे कुछ भी किया हो, लेकिन कहीं ना कहीं पर हमें स्टोरी लाइन देखकर साफ पता चल रहा है कि सभी बेमतलब में इंटरफेयर कर रही है किसी की पर्सनल लाइफ में। स्कूल में इतने सारे बच्चे होते हैं, पर इसका मतलब ये नहीं कि टीचर एक एक के घर पर जाकर एक एक को पर्सनली ट्रीट करे। और अगर किसी पेरेंट्स ने बोल दिया है कि हमसे मतलब रखने का कोई मतलब नहीं है, तो टीचर को समझ जाना चाहिए कि उनको अपनी पर्सनल लाइफ में खुश रहने देना चाहिए। यहां पर वो कोई सही को टॉर्चर तो कर नहीं रहे हैं कि उसे कानूनन अपराध है तो उसे बचा रही है सभी। यहाँ पर उसके घर में परवरिश थोड़ी सी ऊपर नीचे हो गई है तो यहाँ पर पीटीएम के अंदर सभी नॉर्मली आकर उसे बुला देती जैसा रियल लाइफ होता है। पर सभी को तो यहाँ पर रजत ठक्कर के पास जाकर बार बार उसे पर्सनली जो है टॉर्चर करना होता है और यहाँ पर पूरी तरीके से रजत की पर्सनल लाइफ को सही सभी ने हिलाकर रखा है और केवल और केवल सभी के कारण। अब यहाँ पर गलती सीधी सी मैं बात बताऊं, मुझे कैरेक्टर बहुत पसंद है सभी का, ईशा मैम का, पर यहां पर सिचुएशन के अकॉर्डिंग पूरी कहानी में फिलहाल तो जो है रजत सही नजर आ रहा है। बस वो एक पॉइंट पर गलत है कि वो अपनी बच्ची का ख्याल नहीं रखता है, उसे टाइम नहीं देता है, क्योंकि उसे बच्ची के अंदर अपनी पत्नी नजर आती है, वो भी उसकी स्माइल देखने के बाद। अब ये बहुत ही गंदा सा लॉजिक है, बहुत ही अजीब सा लॉजिक है और सीरियल के मेकर्स ने बस लगा दिया है। अब आने वाले एपिसोड में जो न्यू एंट्री होने वाली है वो एक लड़के की होने वाली है, जो कि कौन सा किरदार कौन सा एक्टर निभाने वाला है ये अभी तक ऑफिशियली कंफर्म नहीं हो पाया है। बस आने वाले एपिसोड में एंट्री जरूर होने वाली है, ये कंफर्म है। अब यहां पर जो है ये किरदार होने वाला है सभी के लिए एक लड़का, जो कि यहां पर सभी की हर एक डिमांड को क्रॉस करते हुए, सभी की हर एक माइनस पॉइंट को प्लस में लेते हुए सभी से रिश्ता करने के लिए हां कर देगा। और सभी को लगने वाला है कि बड़ा देव मानुस लड़का है, इसको कोई फर्क नहीं पड़ता है मेरे पास्ट से, मेरे भविष्य से, मेरे प्रेजेंट से, बस इसे मुझसे शादी करनी है। और यहां पर सभी भी जो है यहां पर लड़के की अच्छाई, उसके व्यवहार को देखकर जो है इस रिश्ते के लिए हां करते हुए नजर आएगी। अब यहाँ पर वक्त तो देखो सीधी सी बात है लगने वाला है। अब आने वाले एपिसोड में इससे पहले जो है एक बार फिर से सभी, रजत और ईशा मैम के बीच में आर्ग्यूमेंट आपको देखने को मिलेंगे। अब वही फ्लैट की लड़ाई झगड़े आपको देखने को मिलेंगे कि मेंटेनेंस खराब कर दिया है, इलेक्ट्रिसिटी खराब हो गई है, वाटर खराब हो गया वगैरह वगैरह। डॉग को लेकर यहाँ पर कुछ आर्ग्यूमेंट इसके अलावा भी हमें देखने को मिलेंगे, जो कि एक फनी वे में जो है हमें काफी एंटरटेन करते हैं। पर वहीं पर जब ये बातें थप्पड़ लगाने तक पहुंच जाती है तो हमें समझ में आ जाता है कि सीरियल के मेकर्स जो हैं वो हमें सीरियस लड़ाई झगड़े दिखा रहे हैं, मजाक तो हम लोगों को ये लग रहा है क्योंकि कैरेक्टर ही कुछ इस टाइप के हैं। अब यहाँ पर भले ही ईशा मैम का कैरेक्टर कितना भी जो है टर्न कर दिया हो, लेकिन हम सभी का फेवरेट हमेशा रहेगा। और मानसी सालवी इतने कमाल की अदाकारा हैं कि कैसा भी कैरेक्टर जो है उनको दे दिया जाए वो बखूबी ही अदा करेंगी। दूसरी और जो श्री का किरदार दिखाया है, रजत की मां का किरदार, वो भी बहुत कमाल का है। गुजराती फैमिली के तौर पर बहुत कमाल की अदाकारा वो कर रही हैं, बहुत कमाल के फनी मूवमेंट देती हैं कहानी के अंदर एंड पॉजिटिव वाइब देती हैं। भले ही इन फ्यूचर विलन बने, कुछ भी बने, पर फिलहाल उनकी वाइब जो है वो सीरियल के अंदर बहुत ही पॉजिटिव है। और शांतनु और श्री के हस्बैंड को तो बोलने का काम दिया ही नहीं है, क्योंकि वो बोलने लग जाएंगे तो भला इनके लड़ाई झगड़े कैसे होंगे। तो यहां पर आने वाले एपिसोड में अब नया एक्टर एंट्री लेते हुए आपको कहानी के अंदर नजर आएगा, जो कि यहां पर सभी का हाथ थामते हुए नजर आएगा। और इसी के बीच में जो है सभी और रजत की फिर से टकराव आपको देखने को मिल ही रहे हैं। तो यहां पर कहानी कुछ इंटरेस्टिंग मोड पर जा रही है। अब आप लोग मुझे कमेंट सेक्शन में बताओ कि कितने एक्साइटेड हो आने वाले एपिसोड के लिए। कोई भी सवाल है तो शेयर कर सकते हो, सपोर्ट कर सकते हो। इंस्टाग्राम पर भी लिंक डिस्क्रिप्शन में यूजर नेम नजर आ ही रहा है। चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए दोस्तों। मैं मिलूंगा आप सभी लोगों से अगले वीडियो में, जब तक के लिए thank you दोस्तों।